So uh, welcome to all of you and it is my lecture second. Okay, first lecture I have discussed the different models regarding the atomic structure. Okay, so in which I have discussed the uh, Thomson, Rutherford, okay, and remaining is Bohr's model. Okay, so थोड़ा आप कंसंट्रेट होकर सुनिए कि Bohr's model Bohr's model इनका बोहर्स का जो फुल नेम था बाय नील्स बोहर, क्या नाम था? नील्स बोहर। और इन्होंने मॉडल जो दिया वो 1913 में दिया, ठीक है। इन्होंने क्या बोला कि atom consist of three particles, electron, proton and neutrons, ठीक है। एटम किस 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 से मिलकर बना है? Electron, proton एंड न्यूट्रॉन्स, ठीक है। proton जिसमें proton and neutron located in the small nucleus at the centre of atom, ठीक है। proton neutron इसमें कहाँ पे लोकेटेड होते हैं? स्मॉल न्यूक्लियस कहाँ पे? सेंटर ऑफ एन एटम, ठीक है। तो सेंटर ऑफ एन एटम में कौन कौन से पार्टिकल्स पाए जा रहे हैं? सब पार्टिकल्स proton एंड न्यूट्रॉन्स, ठीक है। Electron and atom revolve around the orbit, ठीक है, आर्बिट ऑफ न्यूक्लियस, ठीक है। electron कहाँ पे पाए जा रहे हैं atoms में? आर्बिट में पाए जा रहे हैं, ठीक है। जबकि proton neutron कहाँ पे पाए जा रहे हैं? सेंट्रल ऑफ द एटम, ठीक है, मीन्स कह सकते हो न्यूक्लियस में पाए जा रहे हैं, ठीक है। electron आपके आर्बिटल में रिवॉल्व करते हैं, आर्बिट में रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। आर्बिट है सेल विद फिक्स एनर्जी, और सारे आर्बिट्स क्या होते हैं? एक फिक्स उनकी एनर्जी होती है, उसी में electron रिवॉल्व करते हैं इस तरह से, ठीक है। ईच एनर्जी लेवल है फिक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी, ठीक है। No change in energy as electron as long as they present in the same orbit, shell energy level और atoms रिमेन स्टेबल, ठीक है। तो एटम स्टेबल कब रहेगा? जब तक कोई भी electron एक आर्बिट से दूसरे आर्बिट में ए, मतलब आर्बिट में जाता नहीं है, ठीक है, मतलब सेम आर्बिट में रिवॉल्व करता रहता है, ठीक है। तो उसकी एनर्जी में कोई चेंजेज नहीं आता है, ठीक है। तो energy change takes place when electron jumps from one energy level to other. जब electron क्या करता है, एक आर्बिट से दूसरे आर्बिट या एक सेल से दूसरे सेल में आप जंप करता है, तब उसके एनर्जी लेवल में डिफरेंस होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं arrangement of electron in an atom, ठीक है। तो अरेंजमेंट हम देखते हैं, तो arrangement of electron in various shell energy level on an atom in the element is known as electronic configuration, ठीक है। तो अरेंजमेंट ऑफ electron क्या है, in various shell level of an atom is known as electronic configuration, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसको बोलते हैं? electron का अरेंजमेंट इन वेरियस सेल, ठीक है। फिर हम बात करते हैं maximum number of electron that could be put in a particular cell was given by Bohr's model, Bohr's and Bury model, ठीक है, कि आप कि, किसी भी सेल में मैक्सिमम electron कितने पुटअप कर सकते हो, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि maximum number of electron in energy level two n square हो सकते हैं, जैसे एन बराबर वन, ठीक है, वन मतलब के सेल, ठीक है। तो आप पुट कर सकते हो, तो मैक्सिमम electron कितने हो सकते हैं इसको आप फाइंड कर सकते हो। In outer shell only eight electron can be present, outer shell में एट electron हो सकते हैं। First earlier shell will be filled, पहले आप पहले सेल को पहले आप पहले, पहले आप पहले सेल को फिल कर सकते हो, फिर वो दूसरे सेल को फिल कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका बोहर्स Bohr's model हो गया, ठीक है।
तो थैंक यू फॉर ऑल, और अगर आप नए चैनल पे हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।